नमस्कार दोस्तों रविकांत बटाचार्य के साथ आज की ताज़ा ख़वर मेवा चेत्र में मोबाइल पर तीन तलाग का पहला मुकदमा दर्ज कामा सरकल के पाड़ी मेवा तिलाके में अपनी पतनी को मोबाइल पर तीन तलाग देने का पहला मामला सामने आया है जिसको लेकर पीडित ने पाड़ी थाने में दरज कराया है पाड़ी थाना, पुलिश ने मिली जानकारी के अनुचसार पाड़ी थाना चेत्र के अंतरगत आने वाले गाम सतवाड़ी निवासी विवायता ने अपने पती सहित साथ सोसर और देवर जेट समेत कई लोगों के खिलाब मुसलिम महिला संदक्चन एवं विवा अधिकार आदिनियम के तैत मामला दर्ज कराया है दर्ज कराये गए मुकदमे में उलेख किया गया है कि पीडित विवायता की साधी तीन बर्च पहले गोपालगर थाना चेत्र के गाम पीरू का निवासी साइद पुत्र पजरू मेव से हुई थी पिछले दिनों वे अपने पियर आई हुई थी 27 परवरी रातری को करीब 8 ज Nigre विवायता के पिता के फ़ोन पर उसके पती का फ़ोन आया और उसने पिता को कहा कि उसकी पतनी से बात करा दी जिये इसी पर पिता ने मोबायल का स्पीकर आन कर दिया जब पती से बातचीत करने का कारण पुछा को लेकर विवाईता के सुसराल पीरू का गया तो वहां ससुर फजरू सास सेरनी जेठ आबिद एवं देवर साविर ने कहा कि हम सब की सला से ही सईद ने अपनी पतनी को फौन पर तलाग दिया है जिसके बाद पीडित विवाईता ने पाड़ी थाने पहुंचकर मामला के बाद मामले की जहांच करने में जोट गई है उलेकनी है कि केंदिर सरकार द्वारा तीन तलाग पर बनाए गए कानून के बाद मेवा छेतर में मोबाईल पर तलाग देने का पहला मामला सामने आया है जो पूरे छेतर में एक चर्चा का बिसे बना हुआ है वहीं मार पीतया, मुद्स पहज मांगया, पैस मांगया, पैस अलाके देज मुतित्यार से मुद्स हमार रखिए राट दिन मार नगजयां जान्सु उन्हा चैये, राद दिन मार पिताई दियर जेक, सासु, पती सम मार हो नाय मेर क्वास में, मैंने राज कुशीबू जट तलाक दी तेन बार मुट दे जटता लाग दे पीट को मुस्ताड़ी जटता लाग दे दिए अबीला उसका नाम सहीद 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 पुत्री हासिम जाती मिया निवासी पीरु का थाना को पाल करने तहरीरी रिपोर्ट दे थी कि मेरे इसाधी तीन वर्स पूर हुए थी कि सटाइद गुरात को आधवी बात है मैं अपने पियर सटवाड़ी में थी तो मेरे पती ने सहीद ने पिता के मुवाल नमबर नमबे सटाओन ग्यारे अटशट चोविस जिस पर सहीद के मुवाल नमबर नमबर तो दोस्तों हमारी खबरों को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेला इकन दवाकर अपने दोस्तों तक खबरों को सेयर करें कामा विदान सबाशेत्र की सभी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें